Aaj ka Tarka.
हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम and welcome to the show Aaj ka Tarka. मैं chef Jalal और आज की हमारी टीम एक बार फिर हाजिर है जी, बड़ी ज़बरदस्त, मज़ेदार, जायकेदार और लज्जत से भरपूर रेसिपी लेकर और प्लस रेमेडी लेकर। अच्छा जी, आज आ, बड़ी ज़बरदस्त सी दो recipes हैं। एक है हम आ, बघारे आ, जो है ना राइस बना रहे हैं और दूसरी रेसिपी हमारी हरियाली पसंद है। ठीक है, तो दोनों recipes आपने ट्राई करनी है और ट्राई करने के बाद हमेशा की तरह फीडबैक देना। बट रेसिपी की तरफ जाने से पहले हमारे साथ मौजूद हमारी आपा हैं, ठीक है जी, आप डॉक्टर कहें या नेचुरोपैथ कहें, ठीक है जी, उम्मे राहिल, पहले इनसे मिलते हैं और फिर फर्दर आगे ले चलते हैं जी। अस्सलाम वालेकुम आपा, कैसे हैं आप?
वालेकुम सलाम।
ठीक हैं?
अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र, मज़े में मज़े में अल्हम्दुलिल्लाह।
तबीयत ठीक है आपकी? मौसम आपा इतना ज़बरदस्त होता जा रहा है, ठीक है, मगर इस मौसम में जो है ना लोगों की तबीयत बड़ी ख़राब हो रही है, ये वजह क्या है?
हम्म। बिल्कुल ऐसा ही होता है। एक्चुअली जैसे ये जो मौसम चल रहा है अभी तो मानसून की वजह से बारिशों का जो सीज़न है तो बादल आए हुए हैं।
हम्म हम्म अच्छा, कराची में क्यों नहीं हो रही बारिश?
अमाल है।
अमाल की वजह से।
तो एक्चुअली बारिश का बस कराची का तो कुछ भी नहीं पता है, लेकिन ये कि कम होती है बारिश और जब होती है तो फिर काबू ही नहीं आती है।
<laughs> हाँ, काबू नहीं आती,
और मेरे ख्याल में मई से सुन रहा है कि बारिश बीच में हल्की फुल्की हुई है, बट हो जाएगी, बहुत कम बहुत कम।
वो फवार पड़ती है खाली और फिर उसके बाद ख़त्म।
अब की दफ़ा बारिश नहीं हुई है, लेकिन ये कि सुना है कि अब इंशाअल्लाह फोर्टीन फिफ्टीन तक बारिश होनी है।
हाँ, मगर मैंने सुना है कि नॉर्थ नॉर्थ नया नाज़िमाबाद और इन जगहों पे जो थोड़ी बहुत बारिश हुई है वहाँ पे तो आ, पानी एकदम खड़ा हो गया।
मलीर में हाँ। अच्छी खासी बारिश हुई है और मलीर कैंट की तरफ बहुत बारिश हुई है, जौहर साइड पे हुई है, बाकी मतलब शायद कराची बड़ा बहुत हो गया है।
हाँ, हम्म, कराची बड़ा बहुत हो गया, ये बात तो आपकी फैक्ट है कि कराची वाकई में बहुत बड़ा है, माशाअल्लाह।
वो बादल भी परेशान हो जाते हैं कहाँ जाएं कहाँ ना जाएं, <laughs> तो इस वजह से।
कहाँ बरसना है। अच्छा, तो आप आज क्या रेमेडीज है हमारे पास?
अच्छा, हम कुछ भी प्रोग्राम करें बहुत सारी चीज़ें, लेकिन एक सवाल जो ज़रूर आता है वो वज़न के हवाले से आता है।
<laughs> हम्म, बिल्कुल।
और मतलब बाकी जो मतलब आप कोई भी टॉपिक लेके आ जाए, कुछ सवाल आपके मखसूस लोगों के हैं।
हम्म
एक आपका वज़न हो गया, एक आपका रंग हो गया, एक आपकी मतलब स्किन हो गई है और बालों से जुड़े हुए मसले हैं, ठीक है।
हम्म
ये वो चीज़ें हैं, चाहे आप सारी दुनिया इस पर कुछ ना कुछ बताए फिर भी कहीं ना कहीं से ये निकल, निकल के आएगा। तो आज हम जो है बात करेंगे वेट के ऊपर कि वेट को किस तरह बहुत आसानी से और बहुत जल्दी से कंट्रोल किया जा सकता है, कम किया जा सकता है।
हम्म, ज़बरदस्त।
उसके अलावा हम घर में ऐसी कौन सी चीज़ें, देखो हमारे घर में जो बुज़ुर्ग होते हैं या हमारी जो बुज़ुर्ग ख़वातीन हैं, वो अभी इतनी एडवांस नहीं हुई कि वो कहेंगे जी हम पार्लर जा रहे हैं, हमने बोटॉक्स करवाना है।
हम्म,
ये अभी भी हमारे पास ऐसे लोग हैं जो अवॉइड करते हैं या महंगाई की वजह से नहीं। तो हम स्किन टाइटनिंग का एक बड़ा आसान सा हल बताएंगे और एक बड़ी मासूम सी सब्ज़ी जिसको लोग लिफ्ट नहीं कराते हैं उसके फ़ायदे बताएंगे, वो है बैंगन।
क्या बात, क्या बात है।
अच्छा, मगर आपा मेरा एक हमारी एक कॉलर हैं जो लास्ट टाइम उन्होंने कॉल की थी, पता नहीं इस वक्त देख रही हैं या नहीं। आ, उनका सवाल था कि वो जो आ, उनके चिकन पॉप्स थे ये क्या थे, घड़े रह गए थे, तो वो आपने मैंने बहुत गलत बताया था, मैंने बहुत बुरा बताया था, मुझे पता ही है बात कि मैंने बहुत बुरा बताया था।
गढ़े हाँ, स्कार्स पिट्स लगे आपने बताया भी था, बताने की कोशिश की थी। नहीं नहीं, बिल्कुल बुरा नहीं बताया था।
और मैंने ये भी कहा था साथ में कि मैं शेफ़ खाना अच्छा बना लेता हूँ, मगर इन चीज़ों में मैं बहुत बुरा हूँ। बट वो आपा इंशाल्लाह भी आपको बता देंगी। बट आप में से जितने भी लोग इस वक्त देख रहे हैं, चाहे वो हमारी बहनें, माएँ, भाई, दोस्त, जो भी इस वक्त देख रहे हैं, उन सब से मैं ये कहूँगा कि कोई भी आप सवाल करना चाहते हैं डिजीज़ से रिलेटेड, किसी भी बीमारी से रिलेटेड कुछ पूछना चाहते हैं, तो आप इस वक्त हमारे पास मौजूद है, आप कॉल कर सकते हैं, नंबर ऑन स्क्रीन है। और इसके अलावा तमाम रेमेडीज़ आपको इंस्टाग्राम, ट्विटर और फेसबुक के ऊपर हमारे पेजेस हैं, Aaj Entertainment और यूट्यूब पे आपको इजीली मिल जाएंगी और डेली बेसिस पे अपलोड हो रही होती हैं। AajFood यूट्यूब पे हमारा चैनल है। जी आपा, अब आप बताएं।
ठीक है, तो पहले मैं उनका जवाब देती हूँ।
हाँ, पहले उनका बता दें क्योंकि मैं तो बहुत पता नहीं वो संगे पत्थर कौन सा था वो, मैं संगे मुर्दार, संगे मुर्दार जी हाँ
नहीं नहीं, बिल्कुल संग संग मुर्दार, मुर्दार संग, मुर्दार संग। अच्छा, एक्चुअली बिल्कुल सही बताया था। अब ऑब्वियसली जो ज़ाहिर सी बात इसका काम नहीं है तो उसको चीज़ों पे प्रैक्टिस आने में टाइम लगता है।
बिल्कुल।
अ, जो पिट्स पड़ जाते हैं चेहरे पे, जो निशान गढ़े हो जाते हैं, उनके लिए डिफरेंट, जैसे आपसे कहा था कि ट्रीटमेंट्स होते हैं, बट अगर होम रेमेडी चाहिए तो एक पत्थर आता है जो कि मुर्दार संग के नाम से मिलता है, ठीक है, डेड स्टोन।
हम्म मुर्दार साहब
अच्छा, वो बड़ा हार्ड सा पत्थर होता है, उसमें बड़ी चमक शाइनिंग होती है, तो उसका पाउडर आपने बनवा के लेना है, वो घर में नहीं पिस सकता, बहुत हार्ड होता है।
हम्म
उसका पाउडर इजीली मिल जाता है। उस पत्थर का जो पाउडर आप बना लेंगे उसको अपने अर्के गुलाब के साथ पेस्ट बनाना है। अच्छा, उसका पेस्ट भी मांस की तरह नहीं बनता, वो अलग अलग सा रहेगा, जैसे रेत की तरह रहता है, जैसे रेत पानी में मिक्स नहीं होती तो इस तरह मुर्दार संग भी पानी में मिक्स नहीं होता।
हम्म बिल्कुल।
बस आपने गाढ़ा सा उसको मिक्स करना है और ब्रश से जो है उसको पूरे फेस पे, स्पेशली जहाँ पे गड़े हैं वहाँ पे लगा लेना है।
हम्म सही।
आधे घंटे के लिए आपने उसको छोड़ देना है, आधे घंटे 20 से 25 मिनट या आधा घंटा, 30 मिनट्स ड्राई हो जाएगा।
हम्म
उसके बाद आपने पहले ठंडे पानी से मुंह धोना है। अच्छा, वो चिपक जाता है, खासकर जब गड़े होंगे तो चिपक जाएगा।
हम्म
उसके बाद आपने कोई फेस वॉश जो है उस पर लेके मतलब उससे वॉश करना, रगड़ना नहीं है कि हम रगड़ के उतार दें, इसलिए कि उसके अंदर जो चमक है वो शीशे की तरह तेज़ होती है तो वो कट लग सकता है।
हम्म कट लग सकता है, मतलब वो चेहरे पे आपके नुकसान दे सकता है आपको।
तो हाँ, तो उसको आपने सिर्फ पाउडर है, पाउडर का कोई नुकसान नहीं, लेकिन रगड़ नहीं आनी चाहिए। आपने उसको जब वो ड्राई हो जाएगा, आपने फेस वॉश लगाना है, फेस वॉश लगा के उसको वॉश कर लेना और वॉश करने के बाद फिर अच्छी तरह से मसाज करना है।
अच्छा, एक मासूमाना सवाल मेरा कि फेस वॉश जो हम यूज़ करते हैं तो उसको किस तरह से आ, हाथ जो है वो रब करना चाहिए?
देखिए यहाँ पे मासूमाना सा सवाल का जवाब मैं क्या दूँ?
नहीं मतलब अक्सर लोग होते हैं ना वो बहुत बुरी तरीके से जो है ना वो लगे हुए होते हैं और चीज़ें कर रहे होते हैं।
मैं बता रही हूँ। आप जितना अपने आप से प्यार करते हैं ना, आप उसी तरह से अपने आप को ट्रीट करेंगे।
हम्म।
अच्छा, लेकिन बहरहाल फेस वॉश करने का तरीका ये होता है कि जो दो टाइम का जो फेस वॉश होता है, सुबह का और रात का, वो बहुत टाइम के साथ किया जाना चाहिए।
और रात का। हम्म।
लाइक आपने आपका जो फेस है उसमें आप सर्कुलर मोशन के ऊपर आपने मसाज करना है, फिंगर टिप्स के साथ करना है, नाखूनों से खुरचना नहीं है।
हम्म।
अच्छा, फिंगर टिप्स से आपने सर्कुलर मोशन पे करना है, जहाँ पे ब्लैक हेड्स हैं, जहाँ पे ऑयल ज़्यादा था वहाँ पे आपने थोड़ा सा मसाज ज़्यादा करना है।
सही है।
ये सिर्फ दो टाइम का बता रही हूँ, मॉर्निंग का और रात सोते वक्त का। दिन भर आप सिर्फ छपाके मारें, पानी डालें, कोई मसला नहीं है, लेकिन सुबह उठ के और रात को सोते वक्त अगर आप इस तरह करते हैं, अच्छी तरह से मसाज करेंगे नोज़ का, चीक्स का, अपना चिन एरिया का, और उसके बाद अच्छी तरह से पानी जो है ना चेहरे के ऊपर डालेंगे। अच्छा, होता क्या है, जब कोई हम फेस वॉश लगाते हैं तो वो उसका मॉलिक्यूल बारीक होता है तो वो सारा ऑयल अंदर से खींच के निकालता है, तो हल्का सा आपको चिकनाहट सी फील होती है।
हम्म।
अक्सर आपने देखा कि फेस वॉश लगाते हैं तो थोड़ा सा चिकना चिकना सा या आपको लगेगा हल्का सा कुछ स्लिप सा हो रहा है।
सही। हम्म।
तो आपने उस खासकर फेस वॉश जब करें तो इतनी देर आपने पानी डालना है कि आपको जितना भी आपको फील हो रहा है, कोई चीज़ रह गई है, कुछ फील, वो क्लियर हो जाना चाहिए।
हम्म।
जब वो क्लियर हो जाएगा इट्स ओके, आपने उसको छोड़ देना है। अगर साबुन से भी धो रहे हैं या वॉश के साथ धो रहे हैं तो सुबह का वॉश आप इस तरह करेंगे तो आपका ब्लैक हेड वाइट हेड कभी भी नहीं होगा, आपके पोर्स आपके नॉर्मल मिनिमाइज रहेंगे और आपका ऑयल बैलेंस रहेगा।
कभी भी नहीं आएगा। क्या बात। और रात को?
रात को भी इस तरह से जब हम धोते हैं तो उसका तरीका है कि पहले आपने क्लेंजिंग करनी है। अगर कोई मेकअप किया हुआ है, कहीं से आए हैं बाहर से, तो सिंपल दूध ले लें, टमाटर ले लें, एलोवेरा ले लें, आपने पहले
और जो बॉयज़ है बॉयज़ क्या करें? जो बाइकर्स हैं और ये सारे वो भी क्लेंजिंग करें।
हाँ तो वो भी तो क्लेंजिंग का मतलब ये नहीं कि कोई बहुत बड़ी चीज़ आपने नहीं लेनी है, कुछ भी नहीं ले रहे हैं तो आपने कोई भी चीज़ दूध को पानी में लेकर मसाज किया या सिंपल आपने मसाज करके, ताकि आपका मैल जो डर्ट वगैरह वो निकल जाए, फिर अपना आप फेस वॉश करें।
हम्म। हम्म। ओके इसके साथ एक कॉलर है आप उनसे भी बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी।
वालेकुम सलाम, क्या हाल है भाई? ठीक ठाक?
मैं ठीक ठाक मेरी बहन आप कैसी हैं? ठीक है तबीयत ठीक है आपकी?
हाँ अल्लाह का शुक्र, ठीक ठाक। मैंने जरा आपा से बात करनी थी।
जी मेरी बहन।
जी जी,
कैसी हैं आप? ठीक है?
अल्हम्दुलिल्लाह, बिल्कुल ठीक ठाक। हाँ जी,
अच्छा, मुझे ना मेहंदी का बताएं, मेरा कलर रेड रेड ना आए, बस पता नहीं मैरून आता है मेरी या मेहंदी में फर्क है क्या है, तो आप कोई अच्छा सा कलर बताएं जिसमें ब्राउन कलर आए।
मेहंदी लगा, मेहंदी के साथ ना,
हाँ जी जी जी।
ठीक है, मैं बता देती हूँ आपको।
ठीक है मेरी बहन thank you very much. <clears throat> Screen के सामने आ जाए आपा भी आपको बता रही है। जी आपा।
अच्छा, मेहंदी का नॉर्मली जब लगाते हैं तो उसका रंग ऑरेंज सा और जो है ना रेडिश टोन में आता है।
अक्सर तो लाल भी आ जाता है अक्सर वो।
हाँ, वो देखिए जब सफ़ेद बाल होगा या कलर लाइट होगा तो उसमें कलर ऐसा ऑरेंज टोन, जैसे ज़ाहिर सी बात है, जैसे हम कहते हैं ना हम मेकअप करते हैं तो हर चेहरे के ऊपर रंग डिफरेंट आता है, लिपस्टिक का भी हर चीज़ का, तो मेहंदी का रंग भी डिफरेंट आता है बालों के हिसाब से।
हम्म। हम्म।
अच्छा, करना क्या है कि जो मेहंदी का रंग है वो नेचुरली मतलब वो है ऑरेंज टोन के अंदर है, रेडिश टोन के अंदर है, तो उसको हम ब्राउन करना चाहते हैं तो एक तो उसके अंदर कॉफ़ी ऐड करनी है। सबसे पहले आपने चाय, जो चाय पकाते हैं कहवा बना के, उसके अंदर मेहंदी भिगोनी है काली चाय के अंदर।
हम्म। सही।
फिर उसके अंदर मतलब जो जो हम चाय घर में बनाते हैं तो उसमें आपने दूध नहीं डालना, वो काली चाय कहवा बन गया ना, उस कहवे को लेके उसके अंदर आपने मेहंदी भिगो दी और ठीक है उसके बाद आपने उसके अंदर कॉफ़ी डालनी है और आलू के छिलके बारीक बारीक काट के डालने हैं और उसको आप कम से कम चार पाँच घंटे रखें और फिर वो मेहंदी लगाइए।
काली चाय का कहवा बनाकर उसमें मेहंदी का आपने पेस्ट बनाना है। हम्म। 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 क्या बात है। और उससे कलर?
कलर उसमें आपका बिल्कुल डार्क ब्राउन आएगा।
क्या बात है, क्या बात है। आपा की रेमेडीज़ और ये सारी चीज़ें जो है ना चल रही हैं साथ, एक टाइम बड़ा स्पीड से जो है ना आपा के साथ गुजरता है। तो यहाँ पे एक शॉर्ट सा ब्रेक है, ब्रेक पे जाएंगे, ब्रेक से वापस आएंगे, आकर बाकी की रेमेडी आपस से पूछेंगे। तो जाना कहीं नहीं, मिलता है एक शॉर्ट से ब्रेक के बाद।
Aaj ka Tarka.
Welcome back from the break viewers. Break से वापस हमारा और आपका साथ एक बार फिर। अच्छा जी, नेचुरोपैथ उमर राहिल डॉक्टर कहें या आपा कहें, हमारे साथ मौजूद हैं और अगर आप में से कोई भी कुछ भी इनसे पूछना चाहता है आ, किसी भी बीमारी से रिलेटेड, तो वो कॉल कर सकता है। आपा हमारे साथ मौजूद है, आपको जवाब देंगी। अच्छा जी आपा, मैं रेमेडी की तरफ आ, मैं कहूँगा कि आ जाते हैं हम, जो आप बता रहे थे।
हम्म ओके अच्छा, पहले सबसे पहले हम वेट की बात करते हैं, ठीक है, इससे कि आपका तो वज़न कम हो गया, लेकिन सबका इतने आराम से नहीं होता।
जी। <laughs>
तो सबसे पहले हमने एक गिलास पानी लेना है।
जी।
एक गिलास पानी के अंदर सौंफ, ये हमारे पास सौंफ है, सौंफ वन टेबल स्पून, ठीक है।
सौंफ। अच्छा, सौंफ वैसे भी कहते हैं कि खाने के बाद भी जो है ना इसका इंटेक जो है खाना डाइजेस्ट करता है।
खाना डाइजेस्ट करता है, बिल्कुल। और जिनको होता है ब्लोटिंग रहती है, गैस्ट्रिक प्रॉब्लम रहती है, उनके लिए बहुत अच्छा है।
हम्म।
जिनको क्रैम्प्स पड़ते हैं किसी भी वजह से, सौंफ अगर खाते हैं, उसका कहवा पीते हैं तो बहुत फ़ायदेमंद होता है।
बहुत फ़ायदेमंद।
अच्छा, सौंफ हमने लिया वन टेबल स्पून।
हम्म।
अच्छा, इसमें हम डालेंगे अजवाइन। अच्छा, अजवाइन सबको सूट नहीं करती तो हम थोड़ी डाल रहे हैं, हाफ टी स्पून डाल रहे हैं, ठीक है, वरना इसको हम बराबर डालते हैं लेकिन हर किसी को सूट नहीं करता, अगर कोई इशू नहीं हो तो फिर बराबर डालेंगे।
हम्म। सही।
इसको दोनों को थोड़ी देर आपने भिगो के इसको चूल्हे पे रखना है। आपने इतनी देर पकाना है कि पानी आधा रह जाए,
हम्म। तो आप एक कॉलर है, उनसे भी बात करते हैं।
ठीक है।
अस्सलाम वालेकुम जी।
वालेकुम अस्सलाम। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है Jalal भाई?
मैं बिल्कुल ठीक ठाक। मेरी बहन कौन है हमारे साथ और कहाँ से?
मैं मिसेस अहमद बात कर रही हूँ चकवाल से।
जी ज़ैनब, क्या कहना चाहते हैं?
आपा से बात करनी है।
जी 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 बोलें।
जी ज़ैनब,
अस्सलाम वालेकुम आपा जी, क्या हाल है?
वालेकुम, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र।
ठीक है?
जी ज़ैनब बोलिए।
मुझे अपनी बेटी के बारे में और अपने बारे में बात करनी थी। मेरी बेटी है, पाँचवें साल में अब लगी है, तो उसे शुरू से ना वो छोटी सी डेढ़ पौने दो साल की से कब्ज़ रहना शुरू हुई है।
हम्म हम्म
तो उसके ना कब्ज़ का मसला हल नहीं होता, तो वो कमज़ोर बहुत ज़्यादा है, तो वो पाखाना भी करती नहीं, आठ आठ दस दस दिन बाद करती है पोटी वगैरह, अगर करती है तो भी थोड़ी थोड़ी सी ना अभी ट्राउज़र में करती रहती है सारा दिन।
कॉन्स्टिपेशन, ठीक है, सही है, ठीक है,
तो अभी इसका ये मसला बहुत ज़्यादा है। तो वैसे खाना पीना माशाअल्लाह ठीक है, एक्टिविटी सही है, अल्लाह का शुक्र है।
ठीक है,
और हाँ जी, और अपने बारे में बात करनी थी भी मैं रात को ना सारा दिन ठीक रहती हूँ, रात को बिस्तर पे जाती हूँ, मुझे थकावट बहुत होती है, जिस्म में पूरे में दर्द अकड़ाव हो जाता है, मेरे पैरों के पंजों में दर्द बहुत ज़्यादा रहता है मुझे, और मेरे भी शोल्डर से सोया नहीं जाता, थाई से नहीं सोया जाता, अभी दोनों हिप बोन से में बहुत दर्द रहता है, और भी एड़ियों में रात को ना बिस्तर के ऊपर एड़ी नहीं रखी जाती।
हम्म हम्म, ठीक, ओके, ठीक है। आपकी
हाँ जी।
ठीक,
उम्र उम्र क्या है ज़ैनब?
थर्टी थर्टी सिक्स।
ठीक है, मैं बता ठीक है,
थर्टी सिक्स थर्टी सेवन, ठीक है, ठीक है ज़ैनब, आप स्क्रीन के
Thank you, मेहरबानी होगी, अल्लाह ताला आपको सेहत तंदुरुस्ती दे।
आमीन, जज़ाकल्लाह।
मेरी बहन स्क्रीन के सामने आ जाएं, आप अभी बता दीजिए। आप आपा इसका मेरे ख्याल से यूरिक एसिड का मसला तो नहीं होता?
नहीं, वो पूरी देखिए इनको टेस्ट लैब्स तो करवानी चाहिए, ऐसे कि बहुत सारे, सिर्फ एक एड़ी का पैरों का दर्द नहीं है, इनको पूरी बॉडी में दर्द हो रहा है, थकन हो रही है, ना करवट पे लेट पा रही हैं किसी भी तरह से ना, मतलब एक टायर्डनेस है उनको।
हम्म हम्म हम्म
हो सकता है उनको हीमोग्लोबिन की कमी भी हो, आयरन की डेफिशिएंसी हो, विटामिन बी की कमी हो, ये सारी चीज़ें जो आपकी पूरे बॉडी का जो कि मसल आपका बॉडी दुख रही होती है।
कमी हो आयरन की हम्म जी जी आपा।
अच्छा, पहले इसको पूरा कर दो फिर मैं बताती हूँ। अच्छा, इस पानी को जो है हमने पकाना है, जब हाफ ग्लास रह जाएगा
सौंफ एक टेबल स्पून और हाफ टी स्पून अजवाइन, ठीक है,
अजवाइन, ठीक है, और इन दोनों को पका के हाफ रह जाएगा, तो ये पानी आपने दिन में कभी भी पीना है।
सही,
बेस्ट ये है कि आप खाने से थोड़ा पहले पी लीजिए या शाम को पी लीजिए। ये इक्कीस दिन पीना है और इक्कीस दिन में बहुत अच्छा रिजल्ट इंशाल्लाह मिलेगा। ठीक है, ये आपने रेगुलर इस्तेमाल करना है।
क्या बात है,
अगर कोई ज़्यादा आपको लगे कि नहीं बहुत ही ढीठ वज़न है, फैट है, जाता नहीं है, तो आप इसमें अजवाइन की मिकदार बढ़ा सकते हैं और इतना सा टुकड़ा जो है आप दालचीनी का इसमें ऐड कर देंगे।
सही। तो अजवाइन का कोई साइड इफेक्ट नहीं है।
सिर्फ गर्म होती है, ज़ाहिर से सबको नहीं सूट करती, तो उसी को पेट ख़राब हो सकता है, आपको थोड़ा सा बर्निंग फील हो सकती है, मोशन हो सकते हैं।
हम्म मोशन हो सकते हैं,
अगर ऐसा कोई इशू नहीं है, आपको लगता है कि नहीं ऐसा कोई मसला हमारे साथ नहीं है और कोई इशू नहीं, हम कर सकते हैं मैनेज, तो इस्तेमाल कर लें, वरना आप क्वांटिटी कम रखें।
सही, ठीक है।
अच्छा, इन्होंने बत, आ, सवाल ज़ैनब ने किया था अपनी बच्ची के बारे में कि उस बच्ची को कॉन्स्टिपेशन रहती है।
हम्म
पहली चीज़ कि आपने फुल ऑफ फाइबर उनको फूड देना है, बच्ची को फ्रूट्स खिलाने हैं, जूस नहीं पिलाना, इससे कि बच्चे जल्दी में जो है हर चीज़ निकल रहे होते हैं, तो फाइबर का इस्तेमाल करवाना है।
हम्म
दूसरा है कि अब तकरीबन चार पाँच साल में, शायद पाँच छः साल उम्र हो गई है, दो से तीन इंजीर रात को भिगो दीजिए पानी के अंदर थोड़े से अंदर, सुबह वो इंजीर खिला दीजिए बच्ची को और वो पानी उसको पिला दीजिए।
सही,
दूसरी चीज़ जो है, रात को सोते वक्त आधा कप गर्म दूध के अंदर वन टीस्पून या स्टार्ट कर लें हाफ टी स्पून कैस्टर ऑयल डालना है, चीनी या शहद डाल के मीठा करना है, वो बच्ची को पिला दीजिए।
क्या बात।
ये दो चीज़ें ज़रूर करना शुरू कर दीजिए। चीज़ें बहुत सारी होती हैं, लेकिन अभी एज भी कम है बच्चे की, लेकिन खाना उसको प्रॉपर फाइबर वाला खाना देना शुरू कीजिए, एक्टिविटी बढ़ानी है।
और एक्टिविटी मेरे ख्याल से उनकी एक्टिविटी बढ़ाएं बच्चे की, ताकि जो मेटाबॉलिज्म जो उनका है वो अच्छे से काम करे।
जी।
और कोशिश करें कि वॉक कराएं, मिट्टी में खिलवाएं या ऐसे पार्क ले जाएं, इस तरह के काम करवाएं।
और सोते वक्त जो है पैर के जो सोल्स हैं उसके ऊपर तेल लगाएं, बेली बटन में तेल लगाएं, नाक के अंदर तेल डालें, आप देखेंगे इंशाल्लाह बहुत जल्दी ठीक हो जाएगा।
ठीक है, क्या बात है। आप एक कॉलर और हैं, उनसे भी बात करते हैं।
जी जी
अस्सलाम वालेकुम जी।
वालेकुम अस्सलाम।
जी मेरी बहन, क्या नाम है आपका और क्या कहना चाहते हैं?
जी मैं नादिया, मैं आपा से बात करनी थी ना, मेरा ना नज़ला ज़ुकाम हर वक्त रहता है और सर में दर्द बहुत होती है।
ठीक है,
ठीक है। और
और मैंने ये भी कहना था कि जलाल भाई आप और आपा दोनों बहुत अच्छे हैं।
thank you very much मेरी बहन, बहुत बहुत शुक्रिया मेरी बहन, बहुत बहुत शुक्रिया।
thank you so much.
जी।
और कुछ पूछना है आपने नज़ले ज़ुकाम के अलावा?
जलाल भाई मैंने आपा से ये कहना था कि मुझे कहवा ना बताएं, कोई ना सूखी पाउडर वाली दवाई बता दे।
अच्छा ठीक है मेरी बहन, आप स्क्रीन के सामने आ जाओ, अभी आप आपको बताती हैं।
ठीक है।
ठीक है, thank you जी आपा।
अच्छा, नज़ला ज़ुकाम है उनको ज़ाहिर सी बात है उन्होंने कहवा नहीं बताएं। पहली चीज़ है कि नज़ला ज़ुकाम अगर बहुत ज़्यादा हो रहा है, पहले खाना पीना ही पड़ेगा, खाना पीना ज़्यादा इफ़ेक्टिव होता है, बट ये कि स्टीम लेना शुरू कर देंगे, स्टीम लेना बहुत ज़रूरी है।
हम्म हम्म
दूसरा ये कि लेवेंडर टी मैं पहले भी बता चुकी हूँ, माजून का नाम आपको तो याद होगा नहीं।
हम्म हम्म कौन सा लेवेंडर टी था और एक वो था गाँव ज़बान के पत्ते थे और सनम नहीं, सॉरी ये
अतरीफल इस्तखुदोस, अतरीफल इस्तखुदोस लेवेंडर है, उसका माजून होता है, माजून मिल जाता है, वो आप खाना शुरू कर दीजिए, उसको पी भी सकते हैं लेकिन आप खाना शुरू कर दीजिए। और जिस तरह वज़ू करते वक्त हम नाक में पानी चढ़ाते हैं,
<laughs> आपा असद भाई बोल रहे आसान नाम है। असद भाई एक दफ़ा बताएं आप क्या नाम था? <laughs> सिर्फ कुद्दूस नाम लिया और कुछ भी नाम नहीं लिया इन्होंने, सिर्फ कुद्दूस नाम लिया है। खैर जी हाँ तो जी
खुद्दूस खे से, काफ भी नहीं है, खे। <laughs> अच्छा खैर, पानी नाक में आपने जैसे ना जैसे हम चढ़ाते हैं वज़ू करते वक्त, लेकिन आपने उसको खींचना है और वो आपको यहाँ पे जाके फील होगा, चुभेगा, यस, तो ये बहुत ज़रूरी है।
हम्म हिट करेगा। हम्म
आप देखेंगे आपको बहुत जल्दी फ़ायदा होगा। बनफशा, लेकिन फिर वही इन्होंने कहा कि पीने का कुछ नहीं बताया इनको, तो मैं आपको पीने का कुछ नहीं बता रही हूँ।
हम्म
स्टीम आपने लेनी है, अतरीफल इस्तखुदोस जो है, लेवेंडर का जो माजून आता है वो आपने इस्तेमाल करना है और पानी इस तरह से आपने चढ़ाना है। और इसके अलावा जो है हल्दी जो है आपने दूध में डाल के पीनी है। हल्दी, काले मिर्च और मक्खन का पेस्ट बना लीजिए, एक कप दूध के अंदर वो डाल के रात को सोते वक्त पीना शुरू कर दें।
सही, उससे होगा क्या?
वो एक्चुअली आपका जो है पूरा जो आपका ब्लॉकेज आ रही होती है, लंग्स का इशू आता है, वो इम्यूनिटी आपका बूस्टर होता है, आपको स्ट्रेंथ देता है और आपकी बॉडी के अंदर जो इश्यूज आ रहे होते हैं उसको क्लियर करता है।
हम्म
खासकर हल्दी जो है एंटीबैक्टीरियल है, इन्फ्लेमेटरी है, तो वो सारा पैसेज क्लियर करता है।
अच्छा मेरे ख्याल से ना आप आप ये भी चेक करें कि आपको किस चीज़ से एलर्जी है।
एलर्जी है,
ठीक है, क्या डस्ट से है, स्मोक से है या कोई ऐसी हो सकता है ना, क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं कि अलमारी के आगे भी खड़े होते हैं ना, तो वो कपड़ों की जो एक फ्यूम्स होती है, स्मेल जो होती है उससे भी लोगों को एलर्जिक होती है, ठीक है, बहुत सारी चीज़ें।
देखिए Jalal, एलर्जी तो बहुत सारे आप आईजीई टेस्ट करवाएंगे एलर्जी पता चल जाएगी आपको, लेकिन आप किस किस चीज़ से कहाँ कहाँ भागेंगे।
हम्म हम्म
और सबसे आसान हल जो हम हमने अपनी स्टडीज़ में देखा है वो ये कि नाक के अंदर आप जितना पानी डालते हैं हल्का हल्का रुआ होता है, जो चीज़ जाके टकराती है वो सेंसेस मतलब सेंसर्स हैं, तो वो आपको एलर्जी शुरू होती है, छींकें आना शुरू होती हैं।
हम्म
जब आप पानी डालेंगे उसको पैसेज क्लियर हो जाएगा तो कभी भी आपको कोई चीज़ हिट नहीं करेगी और एलर्जी होना नहीं मतलब रुक जाएगी वो।
क्या बात है। तो मतलब आपने ये नोज़ लाइन जो है ये क्लियर रखनी है आपने, ठीक है।
बिल्कुल क्लियर रखना है, बिल्कुल रखना।
तो आप आप टाइटनिंग के ऊपर जो है ना स्किन टाइटनिंग का जो है ना आपने कहा था कि मुझे यहाँ पे एग प्लांट और फ्रेश टमाटोज जो हैं वो नज़र आ रहे हैं, तो आप से पूछते हैं कि ठीक है,
अच्छा, पहले करना है रोज़ वाटर लेना है हमने। रोज़ वाटर तकरीबन आधा कप लिया, इसमें हम डाल रहे हैं रोज़ मैरी।
राइट, रोज़मेरी
अच्छा, पानी रोज़ वाटर को गर्म कर लेंगे खौला के, फिर हमने रोज़ मैरी डाला है। रोज़ मैरी जो है ना आपने डाल के इसको ढक के, और एक अदद हमने डाल दी लौंग, ठीक है, और इसके बाद इसको ढक के रख दिया।
लौंग, ठीक है, वो स्टीम
तकरीबन तीन चार घंटे ये रखा रहेगा। फिर आपका जो पानी तैयार हो गया, ये आपके स्किन को फ्रेश करने के लिए टॉनिक तैयार हो गया, टॉनिक तैयार
टॉनिक तैयार होगा। अच्छा, रोज़मेरी एक हर्ब है जो इजीली आपको बीस तीस ग्राम से लेके पचास ग्राम और फाइव हंड्रेड ग्राम तक का पैकेट इजीली मिल जाता है।
मिल जाता है। अच्छा, यहाँ पे हमने ऑयल इस्तेमाल नहीं किया, हम बालों के लिए ऑयल इस्तेमाल करते हैं, बट यहाँ पे हमने हर्ब यूज़ करनी है, ठीक है।
हम्म
ये तो आपका टॉनिक तैयार हो गया, इसको आप बॉटल में भर के फ्रिज में रख लीजिए। सुबह उठ के जो है आपने फेस वॉश करने के बाद फर्स्ट स्प्रे इसका करना है, ठीक है।
सही है
दिन में या शाम में भी करें तो लाजमी करें। ये आपके चेहरे को जो एक फ्रेशनेस और एक ग्लो देगा, वो यंग लुक जिसे कहते हैं, यंग ग्लो, आपके Jalal की तरह खूबसूरत हो जाएंगे आप, ठीक है।
ना, मेरी तरफ खूबसूरत हो जाएंगे, देखा आपने
आप Jalal की तरह खूबसूरत होने चाहते हैं तो आप ये लगाना शुरू कर दीजिए।
जी, क्या बात है।
अच्छा, इसके बाद क्या करना है, टमाटर हर घर में मौजूद होता है, इसके आपने हाफ करना है, ये एक स्लाइस लिया जिसमें जूस हो, इसके ऊपर आपने शहद मिला लगाना है, पूरा हनी हनी लगा के आपने पहले फेस वॉश किया, इसका स्प्रे किया और एक दो मिनट रुके, ये ड्राई हो जाएगा।
हम्म हनी। सही है,
आपने फिर ये स्लाइस जो उसका टोमेटो हाफ टोमेटो कट हुआ हुआ है, हनी शहद लगा के इसका पूरा मसाज करना शुरू करें, प्रॉपर मसाज करें पूरा शहद के साथ अपना नेक का फेस का मसाज करें।
सही है,
जब अच्छी तरह से लग जाएगा, आपको लगेगा इसका जूस जो है वो ड्राई हो गया है, फिर आप तकरीबन 20-25 मिनट के लिए फेस को एज it is छोड़ दीजिए।
ओके।
और 20 मिनट्स के बाद, 25 मिनट्स के बाद आप उसको ठंडे पानी से फेस को सादे पानी से वॉश कर लें।
ओ वो वैसे ही जो है ना आप लाल हो जाएंगे,
और बिल नहीं, लाल तो होना ही नहीं है, लेकिन आपको खुद इंस्टेंट जो है वो लिफ्टिंग फील नज़र होगी, जो फाइन लाइंस बारीक बारीक आना शुरू हो जाती हैं, स्किन ग्रेजुअली सैक करती है।
फर्क नजर आएगा। हम्म
और आप जब आप इसको डेली बेसिस पे करेंगे, शुरू में डेली कीजिए, फिर हफ्ते में तीन बार कीजिए और रेगुलर बेसिस पे इसको यूज़ करते रहें, तो जिन जिन लोगों ने इसको इस्तेमाल किया और जो जो इस्तेमाल करते हैं वो कहते हैं हमें और किसी ट्रीटमेंट की ज़रूरत ही नहीं है।
क्या बात है आपा, क्या बात है आपा के साथ टाइम का बाखुदा नहीं पता चलता, एग प्लांट रह गया, बट ये है कि।
नेक्स्ट वीक में हम आपा को फिर जो है ना इस एग प्लांट के बारे में पूछेंगे कि एग प्लांट का टाइटनिंग से क्या कनेक्शन है। तो व्यूअर्स यहाँ पे ब्रेक का टाइम हुआ। आपा थैंक यू वेरी मच, आप आए, आपने टाइम निकाला और आपने रेमेडीज़ बताई और मेरे इल्म में इजाफा किया आपने, उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया।
Come, welcome.
तो व्यूअर्स जाना कहीं नहीं है, एक शॉर्ट सी मज़ेदार सी और ज़बरदस्त सी जो है ना recipes हैं हमारे पास। दो recipes हैं, एक नहीं है, दो हैं। तो दोनों आपने सीखनी है और समझनी है और फिर हमें फीडबैक भी देना है। तो मिलते हैं जी एक शॉर्ट से ब्रेक के बाद।
Aaj ka Tarka.
Welcome back from the break viewers. Break से वापस हमारा और आपका साथ एक बार फिर। अच्छा जी, यहाँ पर उम्मे राहिल आपा हमारी हमारे साथ मौजूद थी, जिन्होंने आपको बड़ी ज़बरदस्त सी रेमेडीज़ बताई। अब बारी है मेरी कि हम आपको recipes बताएं। अच्छा, recipes में जिस तरह से मैंने आपको बताया कि हमने हरे मसाले के पसंदे बनाने और bagara rice नॉर्मल से चावल हैं, कोई रॉकेट साइंस रेसिपी नहीं है, बट आपने ट्राई ज़रूर करना है और ट्राई करने के बाद आपने हमें देना है फीडबैक। एक बहन ने जिस तरह से हमसे कहा था कि बीफ की रेसिपी लेकर आएँ और चीज़ें, तो आज हमने प्लान किया कि बीफ आपको हम बनाना सिखाते हैं। अच्छा, पसंदे बेसिकली जो बनाए जाते हैं <clears throat> जो सबसे बेस्ट कट या बेस्ट पार्ट होता है, ठीक है जी, अगर हम बात करें बेस्ट कट या बेस्ट पार्ट का, तो वो होता है जी आपका आ, अंडर कट। ठीक है, अंडर कट से आपने इसको बनाना होता है पसंदों को। फाइन थिन स्लाइसेस आप काट के आ, अंडर कट के जो है ना आप उसके पसंदे बना लेते हैं। ठीक है जी, मतलब उसका हैम कर लें या हैम ना भी करें तो उसके थिन बिल्कुल स्लाइसेस आपने काट कर यूज़ करना। अच्छा, अब <laughs> अंडर कट <coughs> पूरे एक जानवर में से, गाय में से या भैंस में से एक <coughs> दो पीस निकलते हैं। ठीक है, अब आपको अगर अंडरकट नहीं मिलता तो आप क्या करेंगे, आप पुट का भी यूज़ कर सकते हैं, आप ब्रिस्केट का भी यूज़ कर सकते हैं, आप बहुत सारे और कट्स हैं जहाँ से आप <coughs> पसंदे निकाल सकते हैं, बट उसके लिए फिर आपने उसको मैरिनेट करना है। अच्छा, टेंडराइज़र लगाना मैं फिर आपको मना करूँगा कि आप टेंडराइज़र मत लगाइए कभी भी मीट के ऊपर। आप सिंपली आपके पास पपीता आता है, कच्चा पक्का पपीता ले लें, उसका प्योरे बना लें, पेस्ट बना लें, मैश कर लें और मैश करने के बाद आप मीट के ऊपर अच्छी तरह से उसको कोट करके रेस्ट दे दें तकरीबन चार से पाँच घंटे का, ताकि मीट जो है अच्छी तरह से वो टेंडर हो जाए। फिर उसके बाद आप उसमें further <coughs> I am sorry <coughs> ingredients add कर लें। तो आप सबने रेसिपी ट्राई करनी है और फीडबैक देना है इंस्टाग्राम, ट्विटर और फेसबुक पे। हमारे पेजेस का जो लिंक है वो है जी Aaj Entertainment, और उसके अलावा आप ज्वाइन करेंगे यूट्यूब पे, हमारा चैनल है AajFood. अच्छा, रेमेडी कोई भी हो, मैं <laughs> एक चीज़ यहाँ पर हम सोच रहा था कि हम अपनी सेहत का ख्याल रखें। अच्छा, अब सेहत का ख्याल रखने से बात आती है तो आज सक्सेस की, ठीक है कि अगर हम बात करें कि हम सेहत का भी ख्याल रखना है हमने और काम भी करना है और सक्सेस भी होना है और हमने अपनी मंजिल तक भी पहुंचना है, तो यहाँ पर आपको सारी चीज़ें साथ लेके चलनी पड़ेंगी। कोई ऐसी चीज़ नहीं है कि आप बोलें कि यार मैं एक चीज़ पकड़ लूँ कि लाइक मैंने सक्सेस पकड़ लिया, तो जान और सेहत नहीं रहेगी तो सक्सेस तक कैसे पहुँचेंगे। अगर आपने जान और इसको पकड़ लिया तो आप सक्सेस को छोड़ देंगे। ठीक है, तो यहाँ पर आपने हर चीज़ को इक्वली लेके चलना है। तो इस पे बात करेंगे, यहाँ पर हमने ऑयल ऐड कर दिया। ठीक है, ऑयल ऐड करने के बाद, ठीक है, पैन में, और इसके बाद यहाँ पे अदरक लहसुन का पेस्ट हमने शामिल कर दिया। ठीक है जी, अदरक लहसुन का पेस्ट शामिल करने के बाद आप अच्छी तरह से इसको मिक्स करेंगे। अच्छा, इतना आपने इसको कुक करना होता है अदरक लहसुन को कि आप इसका जो खुशबू है और इसका जो अरोमा है, मतलब बेसिकली फ्लेवर जो जायका है, वो आप मिस ना कर दें। ठीक है जी, अब यहाँ पे थिन स्लाइसेस जो पसंदे थे आपके कटे हुए, ठीक है, इनको आपने इसमें शामिल किया। ठीक है, और शामिल करने के बाद अदरक और लहसुन के साथ आपने पसंदों को जो है कुक होने के लिए रख दिया। अच्छा, अब यहाँ पे देखें <coughs> आपने इस तरह से इसको कैप कर दिया ताकि ये अच्छी तरह से कुकड हो जाए। अब इसमें अदरक और लहसुन का जो जायका है वो अच्छी तरह से जो है मीट के अंदर इन्फ्यूज्ड हो जाएगा। ठीक है, अगर हम मीट अदरक और लहसुन को ज़्यादा पका लेंगे तो वो फ्लेवर जो है उसके हम मिस कर जाएंगे। तो यहाँ पर दही को आपने अच्छी तरह से फेंटना है ताकि इसके लम्स ना बने। ठीक है जी, वंस आप इसको फेंट लेते हैं। अच्छा, मेरी उर्दू जो है ना, मुझे कल पता चला, मैं कल मैं वैसे तो मैं आप लोगों को बता चुका हूँ, बड़ी सुर्खी वाली मैं उर्दू कहता हूँ, बोलता हूँ। तो यहाँ पर मैं मैं आज मैं का वर्ड सही यूज़ कर रहा हूँ, तो असद भाई ज़रा बताइएगा मैं अगर आज फिर गलत कर रहा हूँ, बोल रहा हूँ, सही जा रहे हैं? हाँ। <laughs> अच्छा जी, यहाँ पर हमने योगर्ट ऐड किया और योगर्ट ऐड करने के बाद इसको हमने अच्छी तरह से दोबारा से मिक्स कर दिया। ठीक है जी, अब आप ये देखें, ठीक है जी, मीट में टेंडर दही भी जो है ना मीट को टेंडर करेगा। ठीक है जी, ये ऐड, और इसके बाद हमने इसमें शामिल कर दिया ये नमक हस्ब ज़ायका। ठीक है जी, नमक शामिल करने के बाद चिकन के क्यूब्स आप इसमें ऐड कर दें या थोड़ा सा आप इसमें ब्रॉथ ऐड कर दें ताकि फ्लेवर जो है, फ्लेवर्स में जायके में चार चांद लग जाए।
ठीक है जी, ये हो गया डन, परफेक्ट। और अब आपने इसको एक दफ़ा और अच्छे से मिक्स किया, ये हो गया डन। अब मैं इसको कैप कर दूंगा। अच्छा देखें, ज़िंदगी में आ, कुछ पाने के लिए आपको अपनी बहुत सारी चीज़ें जो है ना वो खोनी पड़ती हैं। जिस तरह से हम कहते हैं कि आराम, अगर कोई ये कहे कि मैं आराम भी कर लूँ और कामयाब भी हो जाऊँ तो ये तो पॉसिबल नहीं है, ठीक है। तो अगर आपने सेहतियाब रहना है तो आपको अपने अपने लिए अपने ऊपर काम करना पड़ेगा, ठीक है। अगर आ, आप बोलें कि मैं दवाइयाँ खा के कमज़ोर हो जाऊँ तो वो तो पॉसिबल नहीं है। ऐसा नहीं है कि पॉसिबल नहीं है, पॉसिबल है, ठीक है, मगर <laughs> उसके साइड इफ़ेक्ट्स भी हैं। बट आप उससे बेहतर है आप वर्कआउट करें, कुछ खोएं, अपनी नींद, अपना अपना आराम, अपना सुकून, टाइम पे सोएं, टाइम पे उठें। अब जैसे आपने रात भर उठ के टीवी नहीं देखना, मोबाइल यूज़ नहीं करना, आपको ये खोना पड़ेगा, ठीक है। आपको सुबह टाइम पर उठना पड़ेगा, आपको एक्सरसाइज के लिए जाना पड़ेगा। <clears throat> आप एक्सरसाइज करें, आप रनिंग करें, आप सेहतियाब रहेंगे, आपकी बॉडी फिट रहेगी, ठीक है, आपको भूख अच्छी लगेगी। अब बहुत सारे लोग हमारे ऐसे हैं जिनको कॉन्स्टिपेशन का इशू है, जिनको मेटाबॉलिज्म जिनका स्लो है, जिनको खाना नहीं खाया जाता किसी से, ठीक है, किसी का खाया हुआ जो है वो बाहर आने लगता है, वॉमिट सा फील होने लगता है। तो इन सब के लिए आप यकीन जानिए कि आप अपने आप को टाइम दें, डेली आधा घंटा वॉक करें, एक्सरसाइज करें, ठीक है, या एक घंटा एक्सरसाइज करें या वॉक करें, आप देखें आप कि आप में कितना फ़र्क आएगा। स्किन की बात करते हैं, चेहरे पे, आप यकीन जाने मेरे चेहरे पे भी स्कार्फ थे, खड्डे थे, निशान थे, सब कुछ थे, पिंपल्स थे, ठीक है, बट टाइम देना पड़ता है हर चीज़ के लिए, आपका टाइम रिक्वायर्ड होता है। अब हमारे दोस्त, हमारे भाई घरों में हमारी आ, हम आ, जो है भाई आपस में एक ही तौलिया यूज़ कर रहे होते हैं, टावल मुंह पे, मैं भी वहीं उसी से मुंह साफ़ कर रहा हूँ, भाई भी उसी से मुंह साफ़ कर रहा है, तो कभी ऐसा हुआ नहीं है। बट आप जितना सेंसिटिव होंगे, जितना आप इन चीज़ों की तरफ जाएंगे, मल्टीपल चीज़ें अप्लाई करेंगे, किसी एक शख्स की रेमेडी या किसी एक डॉक्टर की मेडिकेशन आप लेके चलें तो देखें आप कितना फ़र्क आपके ऊपर आएगा। अब आप फॉर एग्जांपल यहाँ पे आप एक रेमेडी सुनते हैं, कहीं और पर एक रेमेडी सुनते हैं, छः दिन ये अप्लाई करते हैं, छः दिन वो अप्लाई करते हैं, तो ऑटोमेटिकली आपके लिए वो चीज़ जो है ना सबका प्रैक्टिकल आपके ऊपर हो रहा है। ठीक है, आप वो सारे प्रैक्टिकल जब आप अपने ऊपर करेंगे तो ऑटोमेटिकली आपके लिए वो चीज़ नुकसानदेह होगी, ठीक है जी। तो यहाँ पर अब हमने बीफ को कुक किया, ठीक है। बीफ को कुक करने के बाद यहाँ पर हम इसका हरा Masala बना लेंगे। अब हरा Masala बनाने के लिए हमने अनियन के थिन स्लाइसेस ले लिए, ठीक है। फिर इसके अंदर हमने चॉप कोरिएंडर फ्रेश, पुदीना, ठीक है। फिर इसके बाद ये यहाँ पर हमने जिंजर, ठीक है जी, अदरक, धनिया, पुदीना और फिर उसके बाद काली मिर्चें, ठीक है, ये इलायची इसमें हमने शामिल कर दी, ठीक है। और इसके बाद लहसुन, गार्लिक <coughs> के जवे और ये हमने इसमें ज़ीरा साबुत शामिल कर दिया, ठीक है। और फिर ये हरी मिर्चें हमने इसके अंदर शामिल कर दी। ये सब शामिल करने के बाद इसमें मैं एक लिमिटेड क्वांटिटी जो है पानी के ऐड करूँगा ताकि ये अच्छे से ब्लेंड हो सके, ठीक है। ये हमने पानी ऐड किया और उसके बाद अब हमने ये कैप किया। और पानी इसलिए कम रखना है क्योंकि बिकॉज इसमें अनियन भी है, ठीक है, कोरिएंडर, मिंट, ग्रीन चिल्ली, ये सब पानी है, ठीक है। जब आप इसको ऐड करेंगे पानी इसमें थोड़ा सा, तो वो उसको ब्लेंड करने में, ब्लेंड होने में आसानी देगा। और फिर सेकेंडली इसके अंदर जितने भी हमने स्पाइसेस ऐड किए हैं, काली मिर्च, ज़ीरा और इलायची, वो अच्छी तरह से ग्राइंड हो जाए, इसके अंदर पाउडर या पेस्ट फॉर्म में आ जाए, ठीक है जी। तो इस तरफ ये हो गया डन। और दूसरी तरफ यहाँ पे बीफ का जो पानी है दही के साथ वो खुश्क हो रहा है, ठीक है जी। तो यहाँ पे एक शॉर्ट सा ब्रेक है, आ, बीफ कुक हो रहा है, हरा Masala बन रहा है, तो एक ब्रेक पे चलते हैं, ब्रेक से वापस आएंगे, फिर रेसिपी को आगे लेके कंटिन्यू चलेंगे। तो तब तक आप सबने हमारे साथ रहना, जाना कहीं नहीं, मिलते हैं एक शॉर्ट से ब्रेक के बाद।
हरियाली पसंदे। अज्जा पसंदे आधा किलो, अदरक लहसुन पेस्ट एक खाने का चम्मच, दही एक कप, हरा धनिया आधी गड्डी, तेल दो से तीन खाने के चमचे, नमक हस्ब जायका। Masala बनाने के लिए पुदीना एक गट्टी, हरा धनिया एक गट्टी, छोटी हरी मिर्चें दस अदद, छोटी इलायची के दाने एक खाने का चम्मच, काली मिर्च दो खाने के चमचे, अदरक एक इंच का टुकड़ा, लहसुन दस जवे, काला जीरा दो खाने के चमचे, प्याज एक अदद। Masala बनाने के लिए तमाम साबुत मसालों को सेक कर पीस लें, फिर इसमें बचे हुए अज्जा शामिल करके पेस्ट बना लें। तरकीब: पैन में अदरक लहसुन पेस्ट फ्राई कर लें और फिर इसमें पसंदे शामिल करके फ्राई कर लें। अब इसमें दही को फेंट कर शामिल करें और अच्छी तरह से भूनें। अब इसमें पसंदे Masala शामिल करके अच्छी तरह से मिक्स कर लें और भूनें। फिर इसमें हस्ब ज़रूरत पानी शामिल करके पसंदे गलने तक पकाएं। पसंदे गल जाएं तो डिश आउट करके हरा धनिया से गार्निशिंग करके सर्व करें।
Aaj ka Tarka.
Welcome back from the break viewers. Break से वापस हमारा और आपका साथ एक बार फिर। अच्छा जी, यहाँ पर <clears throat> अगर हम आ, अच्छा सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि हम आ, पसंदे बना रहे हैं, ठीक है, और फिर उसके बाद हम दूसरी तरफ राइस बना रहे हैं। तो यहाँ पे हमारे पास आप ये देखें तो आ, बीफ जो है वो तकरीबन पानी जो है इसका खुश्क हो चुका है और मीट जो है वो पसंदे कुक्ड हो चुके हैं, ठीक है जी। तो ये आपने योगर्ट में अदरक लहसुन के पेस्ट के साथ नमक इसमें शामिल करके ऑयल के अंदर आपने इसको अच्छे से कुक करना है। दूसरी तरफ जो हमने Masala बनाया है, इस मसाले के अंदर आपने धनिया, पुदीना, हरी मिर्चें, <clears throat> इलायची, काली मिर्च और आ, काली मिर्च इसके अंदर शामिल करके अनियन के साथ इसका अच्छा सा पेस्ट आपने बना लेना है, ठीक है जी। तो ये पेस्ट हमने इसके अंदर इस तरह से आपने इसमें शामिल कर दिया, ठीक है जी। अब आप देखें तो यहाँ पे इलायची, काली मिर्च और ज़ीरा जो है वो अच्छी तरह से इसमें मिक्स हो चुका है और ये हमने हरा Masala अब इसमें शामिल करके अब इसको अच्छी तरह से आपने मिक्स किया और इसको एक दफ़ा फिर से आप पकने के लिए रख देंगे ताकि जो हरा मसाले का जो फ्लेवर्स हैं वो अच्छी तरह से बीफ में जो है वो इन्फ्यूज़ हो जाएं, ठीक है जी। ये हो गया डन। अब मैं इसको कैप कर देता हूँ और ये अब हमने इसका फ्लेम जो है स्लो कर दिया ताकि मीट जो है वो अच्छी तरह से सारे फ्लेवर्स को जो है पकड़ ले, ठीक है जी। इसको हम एक तरफ कर देते हैं और इस तरफ हम ये फ्राइंग पैन, अब इस पे हमने cooking ऑयल थोड़ा सा ऐड किया, ठीक है। अब बड़ा जो है ना घरेलू जो मेथड है उसी को हम अप्लाई करेंगे और अनियन को जो है ना इसी कम ऑयल के अंदर आपने अच्छा गोल्डन ब्राउन कलर देना है। <coughs> अच्छा, अब पसंदे जो हमने बनाए हैं इसके अंदर आप बेशक अगर आप चाहते तो हरा Masala आप इसको दूसरे तरीके से भी बना सकते हैं, लाइक इस तरह से कि आपने मीट में जब आपने पपाया लगाया है, ठीक है जी, पपाया लगाया तो अब आपका मीट जो है वो इतना टेंडर हो जाएगा पपाया की वजह से कि आपको उसको एक्स्ट्रा पहले कुक करने की ज़रूरत नहीं रहेगी। अब आपने करना है क्या है कि हरा Masala जो आपने बनाया है उस हरे मसाले के अंदर मीट को आप मैरिनेट कर लें, सही है, फ्लेवर्स, ताकि जो हरी मिर्चें हैं, हरा <clears throat> धनिया, पुदीना, अनियन को हटा कर बता रहा हूँ मैं, अनियन को हटाकर आपने हरा मसाला, धनिया, पुदीना, हरी मिर्चें और बाकी जो हमने मसाला ज़ीरा है आपका, काली मिर्च है, इनके साथ आपने इसका बिल्कुल एक पेस्ट बना दिया और पेस्ट बनाकर आप उससे मीट को अच्छी तरह से मिक्स कर लें, ठीक है। और उसको रेस्ट दे दें तकरीबन तीन से चार पाँच घंटे के लिए, ताकि फ्लेवर जो है वो अच्छी तरह से मीट में आ जाएं और मीट आपका टेंडर हो जाए। अब होगा क्या कि आपने जस्ट अब जो गार्लिक और जिंजर, अदरक और लहसुन का पेस्ट जो है आपने उसको ऐड किया ऑयल के अंदर और मीट को आपने ऐड कर दिया और मीट को आपने अच्छे से कुक किया और उसके बाद अनियन का प्योरे, ठीक है, फिर योगर्ट और फिर उसके बाद सॉल्ट, पेपर और चिकन पाउडर एंड ऑल जो भी आप ऐड करना चाहते हैं फ्लेवर्स आप उसमें ऐड करें और उसको फिर पकने के लिए रख दें, तो बड़ा ज़बरदस्त सा फ्लेवर जो है इसका जनरेट होगा, ठीक है जी। तो यहाँ पर हमने ऑयल में अनियन जो है थिन स्लाइसेस काट कर आपने शामिल किए, ठीक है जी। और अनियन को आपने, ठीक है, इस तरह से अच्छी तरह आपने खोल लिया, ठीक है, ये हो गया डन। और इसको आपने फुल फ्लेम के ऊपर कुक करना है। वंस अनियन जैसे ही लाइट कलर लेते हैं आपने इसमें बाकी के इंग्रेडिएंट्स ऐड कर देने ताकि बाकी के जो स्पाइसेस हैं जो हम बघार जिसको हम कह रहे हैं वो सारे फ्लेवर जो हैं इसमें अनियन के साथ ऑयल में एब्जॉर्ब हो जाएं और फिर हम चावल इसके अंदर ऐड कर दें। ये हो गया डन, परफेक्ट। इस तरह से आपने ऐड कर दिया और इसको कुक होने के लिए रख दिया। दूसरी तरफ अब यहाँ पे आप अगर ये देखें आप तो ऑयल ऑन टॉप आने लग गया है और हरा मसाला जो है उसका बड़ा ज़बरदस्त सा अरोमा, खुशबू जो है आपको आएगी। ऑयल देखें तो साइड से एज पे आने लग गया है और इसका मतलब है कि हरा मसाला भी कुकड हो रहा है, ठीक है। यहाँ पे टाइम टू टाइम आपने इसको हिलाते रहना है ताकि बेस से मीट लगे ना। ये हो गया डन, को हम वापस कैप कर देते हैं। अच्छा, अब यहाँ पे राइस के अंदर आप जो भी हमेशा हम बात कर रहे होते हैं कि जिस तरह से आ, <clears throat> हमारी एक बहन ने हमें कहा कि बेटी को कॉन्स्टिपेशन है और उसका पेट जो है वो ख़राब रहता है, तो यहाँ पर फुल ऑफ कार्ब, कार्ब से रिलेटेड जितनी भी वेजिटेबल्स और फ्रूट्स हैं आप आप उनको खिलाएं, ठीक है, खाना खिलाएं। और हम वेजिटेबल्स का इंटेक जो है अपनी लाइफ के अंदर मिनिमाइज़ करते जा रहे हैं और मीट खोर होते जा रहे हैं। और जिस तरह से अक्सर हमने शोज़ के अंदर ये बात कही है कि आप चिकन से दूर हो जाएं, जितनी भी हम फार्मिंग चीज़ें खाते हैं, चाहे वो फार्मिंग आपकी चिकन है या फार्मिंग एग है, ठीक है, इससे आप दूर हो जाएं और देसी मुर्गी या अंडों की तरफ चले जाएं। और देसी मुर्गी फार्मिंग इतनी महंगी है तो देसी आपको कितनी महंगी मिलेगी, ठीक है जी। तो अगर आप देसी अफोर्ड नहीं कर सकते तो ज़रूरी नहीं है कि आपने गोश्त खाना है। आपके पास वेजिटेबल में बेहिसाब अच्छे ऑप्शन हैं जो आप घर में इजीली जो है ना उसको बनाकर आप डाइनिंग कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपने वंस अनियन जैसे ही आपके सॉफ्ट होती है और कलर लेने लगती है तो यहाँ पर आपने क्लोव इसमें ऐड कर दिया, ठीक है, लौंग और ये दालचीनी ऐड किया हमने, और उसके बाद ये हमने काली मिर्च इसमें ऐड कर दी, ठीक है। काली मिर्च ऐड करने के बाद अब आप चाहें तो चिकन पाउडर यूज़ कर लें या चिकन क्यूब यूज़ कर लें, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। ये आ गया डन इस तरह से। और उसके बाद हमने इसमें नमक हस्ब ज़ायका शामिल कर दिया चावल के हिसाब से, ठीक है। और इसको अब हम अच्छे से एक दफ़ा मिक्स कर लेते हैं ताकि जो हरा मस जो मसाले थे हमने इसमें शामिल किए थे वो सारे मसाले अच्छी तरह से कुकड हो जाएं, ठीक है। अच्छा, इसके साथ ब्रेक का टाइम भी आ गया है और टाइम यहाँ पे थोड़ा सा मैंने ये पानी ऐड किया है ताकि स्टीम जो है वो इसके अंदर बन जाए। और वंस ये डन होता है यहाँ पर हमने ये चावल इसमें शामिल कर दिए। चावल शामिल करने के बाद फुल फ्लेम पे आपने इसको दम देना है फूड कलर ऐड करके। तो व्यूअर्स यहाँ पे एक शॉर्ट सा ब्रेक है, ब्रेक पे जाएंगे, ब्रेक से जैसे ही वापस आएंगे आकर आपको फाइनल रिजल्ट दिखाएंगे। तो तब तक आप सबने हमारे साथ रहना, जाना कहीं नहीं। मिलते हैं एक शॉर्ट से ब्रेक के बाद,
Bagara rice. अज्जा चावल बॉयल दो कप, प्याज स्लाइस एक अदद, चिकन की यखनी एक कप, दालचीनी दो डंडियाँ, लौंग चार से पाँच अदद, जर्दे का रंग एक चुटकी, घी दो खाने के चमचे, नमक हस्ब जायका। तरकीब पैन में तेल या घी डालें। अब इसमें दालचीनी और लौंग डालकर कड़कड़ा लें। अब इसमें प्याज शामिल करके ब्राउन कर लें। अब चावल और यखनी शामिल करके जर्दे का रंग शामिल कर दें और दम पर रख दें। Aaj ka Tarka.
ठीक है। Welcome back from the break viewers. Break से वापस हमारा और आपका साथ एक बार फिर। अच्छा जी, तो ये हमारी आज की दो recipes थी, bagara rice और ज़बरदस्त सी beef pasanday की रेसिपी, जो कि हरियाली पसंदों के नाम से हमने ये रेसिपी रखी है। तो उम्मीद ये करता हूँ कि आप लोगों को recipes हमारी समझ में आई होंगी और पसंद भी आई होंगी और आप लोग ट्राई भी करेंगे। और जब भी आप ट्राई करेंगे आपने हमें फ़ीडबैक देना, और फ़ीडबैक देने के लिए आप सब हमें ज्वाइन करेंगे इंस्टाग्राम, ट्विटर और फेसबुक पे। हमारे पेजेस का लिंक है जी Aaj Entertainment, यूट्यूब पे ज्वाइन करेंगे AajFood. टाइम बड़ा शॉर्ट है जी, तो मैं इजाज़त चाहूँगा आप लोगों से और इंशाल्लाह कल फिर हाजिर होंगे एक नई और मज़ेदार सी रेसिपी के साथ। बट कल तक आप सब ने अपना अपने प्यारों का, आस पड़ोस के लोगों का, दोस्तों का और रिश्तेदारों का रखना है बहुत ज़्यादा ख्याल। मुझे और हमारी टीम, आज की जो हमारी टीम है, इसको रखना अपनी दुआओं में याद। कल फिर हाजिर होऊंगा जी, तो तब तक के लिए खुदा हाफिज़।
Aaj ka Tarka.